Hello friends, welcome to our channel. 17 जनवरी 2024 को इंटेलिजेंस ब्यूरो का एग्ज़ाम हुआ था, उसका जीके का पोर्शन आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, नवंबर 2023 तक भारत में आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों की संख्या डैश है। इसका आंसर ऑप्शन फोर, एक पॉइंट छः लाख। अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी ने सार्वजनिक निगमों में शेयरों को सूचीबद्ध करने की समयावधि में डैश से महत्वपूर्ण कटौती की घोषणा की, जहां टी निर्गम की समापन तिथि है। इसका answer option one, T plus six से टी प्लस थ्री। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारत 125 देशों में से 111वें स्थान पर है। दूसरा, रिपोर्ट के मुताबिक भारत में बच्चों की वेस्टिंग रेट विश्व में सर्वाधिक है। तीसरा, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत का स्कोर 34.6% है। चौथा, भारत में अल्प पोषण की दर 24.7% है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन फोर, कथन पहला और दूसरा। अगला क्वेश्चन है, डैश गुजरात के एक कलमकारी कलाकार है जिन्होंने 2023 में पद्मश्री जीता था। इसका आंसर ऑप्शन फोर, श्री भानुभाई चितारा। अगला क्वेश्चन है, अबुआ आवास योजना के पात्र लाभार्थी कौन है? ए बेघर या लावारिस व्यक्ति, बी विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह, पीवीटीजी के सदस्यों को प्राथमिकता मिलेंगी, सी वर्तमान या सेवानिवृत्त अधिकारी सरकारी या अर्ध सरकारी कर्मचारी। इसका आंसर ऑप्शन फोर, ए और बी। अगला क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक सीसीपीआई 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, सीसीपीआई 2023 में भारत के रैंक में दो स्थान का सुधार हुआ है। दूसरा, यह रिपोर्ट जर्मनी स्थित German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क इंटरनेशनल द्वारा प्रकाशित की गई थी। तीसरा, पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी रैंक किसी भी देश को नहीं दी गई है। चौथा, जी ट्वेंटी देशों में भारत सर्वश्रेष्ठ था। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन थ्री, कथन पहला, दूसरा और चौथा। अगला क्वेश्चन है, कौन एशियाई खेलों में 3000 मीटर स्टीपल चेस में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष बने? इसका आंसर ऑप्शन थ्री, अविनाश साबले।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी सप्ताह 2023 में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी पुरस्कार अनुवादात्मक अनुसंधान जीता? इसका आंसर ऑप्शन फोर गोविंद राजू थिमैया। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2023-24 के संबंध में निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह एनएफएचएस श्रृंखला का छठा सर्वेक्षण है। दूसरा, यह आईसीएमआर और राष्ट्रीय एड्स अनुसंधान संस्थान एनएआरआई पुणे द्वारा किया गया था। तीसरा, कुछ नैदानिक मानवमितीय और जैव रासायनिक सीएबी परीक्षणों के लिए आईसीएमआर और राष्ट्रीय एड्स अनुसंधान संस्थान एनएआरआई पुणे द्वारा सहायता प्रदान की गई है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन वन सभी सही है। अगला क्वेश्चन है, मैच the pair का क्वेश्चन है, लॉन्चर और उपग्रह। A P S L V C fifty seven इसका पैर है चौथा, Aditya L one. B P S L V C fifty six इसका पैर है तीसरा, D S R. C P S L V C fifty five इसका पैर है दूसरा, TeLOS two. D P S L V C fifty four इसका पैर है पहला, ईओस जीरो सिक्स। अगला क्वेश्चन है, यूनाइटेड इन साइंस रिपोर्ट 2023 सतत विकास संस्करण के संबंध में कथनों पर विचार करें। पहला, वार्मिंग को दो डिग्री सेंटीग्रेड से कम और अधिमानत 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड तक सीमित करने के लिए पेरिस समझौते के लक्ष्यों को पूरा करने के लिए मार्ग प्रशस्त करना। दूसरा, 2021 की तुलना में 2022 में वैश्विक स्तर की जीवाश्म ईंधन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में एक परसेंट की वृद्धि। तीसरा, जनवरी से जून 2023 के प्रारंभिक अनुमान जीवाश्म ईंधन CO2 उत्सर्जन में 0.8 परसेंट की और वृद्धि दर्शाता है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन थ्री, कथन पहला और दूसरा। अगला क्वेश्चन है, कोडवा हॉकी महोत्सव डैश में आयोजित किया जाता है। इसका आंसर ऑप्शन वन, कर्नाटक। अगला क्वेश्चन है, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के संबंध में निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, विराट कोहली को टूर्नामेंट का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया। दूसरा, मोहम्मद शमी टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज रहे। तीसरा, इस टूर्नामेंट की मेज़बानी दक्षिण अफ्रीका ने की। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन वन, कथन पहला और दूसरा।
अगला क्वेश्चन है, एटमैन नामक उत्कृष्टता केंद्र सीओई के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, एटमैन का पूरा नाम advance technologies for monitoring air quality indicators है। दूसरा, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली ने नवंबर 2023 में इसकी स्थापना की है। तीसरा, यह वायु गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए स्वदेशी कम लागत वाले सेंसर निर्माण और एआईएमएल क्षमताओं के निर्माण पर केंद्रित है। चौथा, इसका उद्देश्य स्थायी प्रौद्योगिकियों और व्यावसायिक मॉडल को अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी वाले व्यवहारिक उत्पादों और सेवाओं में परिवर्तित करना है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन फोर, कथन पहला, तीसरा और चौथा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा 2023 में भारत का सबसे स्वच्छ शहर है? इसका आंसर ऑप्शन वन, इंदौर। अगला क्वेश्चन है, जनजातीय गौरव दिवस 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, 11 नवंबर 2023 को अखिल भारतीय स्तर पर जनजातीय गौरव दिवस मनाया गया। दूसरा, यह आयोजन भगवान बिरसा मुंडा को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि देने के लिए है। तीसरा, प्रधानमंत्री ने इस कार्यक्रम के दौरान पीएम जनमन, पीएम जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान की शुरुआत की। चौथा, पीएम ने इस कार्यक्रम के दौरान विकसित भारत संकल्प यात्रा को भी हरी झंडी दिखाई। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन थ्री, कथन दूसरा, तीसरा और चौथा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय तटरक्षक के 25वें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका आंसर ऑप्शन टू, राकेश पाल। अगला क्वेश्चन है, सूरत युद्धपोत के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, 6 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय नौसेना के युद्धपोत सूरत के क्रेस्ट का अनावरण किया। दूसरा, यह प्रोजेक्ट पंद्रह बी का भाग था। तीसरा, सूरत को दूसरा युद्धपोत होने का गौरव प्राप्त है। इसका नाम गुजरात के एक शहर के नाम पर रखा गया है। चौथा, भारत ने यह युद्धपोत जापान से खरीदा था। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन थ्री, कथन दूसरा। अगला क्वेश्चन है, नवंबर 2023 के अनुसार डैश इथेनॉल उत्पादन में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है। इसका आंसर ऑप्शन थ्री, भारत।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना के संबंध में निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारतीय सेना ने अक्टूबर 2023 में एक वर्टिकल विंड टनल VWT का उद्घाटन किया है। दूसरा, यह सुरंग भारतीय सेना की पहली वर्टिकल विंड टनल VWT है। तीसरा, इस सुरंग का उद्घाटन महाराष्ट्र के special forces training school SFTS ने किया। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन वन, कथन पहला और दूसरा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रेगिस्तानी नदियां है जो कुछ दूरी तक बहती है और रेगिस्तान में लुप्त हो जाती है? इसका आंसर ऑप्शन थ्री, रुपेन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए, वैधानिक निकाय संसद ने के एक अधिनियम द्वारा स्थापित किए जाते हैं। बी, संवैधानिक निकाय अपनी शक्तियां संविधान से प्राप्त करते हैं। इसका आंसर ऑप्शन थ्री, ए और बी दोनों सत्य है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राजवंश को गुलाम वंश के नाम से भी जाना जाता है? इसका आंसर ऑप्शन टू, मामलुक राजवंश। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, सार्क देशों के बीच व्यापार और आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र साफ्टा समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। दूसरा, भारत और पाकिस्तान के बीच द्विपक्षीय व्यापार अप्रैल दिसंबर 2022 के दौरान दौरान बढ़कर 1.35 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है, जबकि पूरे 2021-22 में यह 516.36 मिलियन अमेरिकी डॉलर था। तीसरा, बांग्लादेश दक्षिण एशिया में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन वन, पहला, दूसरा और तीसरा। अगला क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य के राजा बृहद्रथ की हत्या किसने की? इसका आंसर ऑप्शन थ्री, पुष्यमित्र शुंग। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। दूसरा, मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 20% से अधिक नहीं होंगी। तीसरा, मंत्रिमंडल से लिखित अनुशंसा प्राप्त करने के बाद ही राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। चौथा, मंत्रिपरिषद में संसद के दोनों सदनों के सदस्य होने चाहिए। उपरोक्तों में से कौन से कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन थ्री, केवल पहला और तीसरा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, गैर मुसलमानों पर लगने वाले जजिया कर को अकबर ने पंद्रह में समाप्त कर दिया। दूसरा, नागरिक और सैन्य अधिकारियों को का औहदा निर्धारित करने के लिए मनसबदारी प्रणाली शाहजहां द्वारा शुरू की गई थी। तीसरा, औरंगजेब अंतिम प्रमुख मुगल सम्राट था और उसके शासनकाल में मुगल साम्राज्य का पतन शुरू हो गया। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन टू, केवल पहला और तीसरा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान में देवनागरी लिपि में हिंदी को भारत सरकार की आधिकारिक भाषा के रूप में निर्दिष्ट किया गया है। दूसरा, संविधान को लागू करने की तिथि से केवल दस वर्ष की अवधि के लिए अंग्रेजी भी एक सहायक राजभाषा थी। तीसरा, संघ में आधिकारिक उद्देश्यों के लिए मराठी और तमिल भाषाओं का भी उपयोग किया जाता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन फोर, केवल पहला। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से हरित क्रांति के नकारात्मक प्रभाव थे। ए, क्षेत्रों के बीच आर्थिक असमानता में वृद्धि। बी, सूक्ष्म पोषक तत्वों में कमी। सी, भूजल स्तर का कम होना। डी, मृदा का भौतिक और रासायनिक क्षरण। इसका answer option one, A B C D. अगला क्वेश्चन है, मैच the pair का क्वेश्चन है, पतन और राज्य। ए कंडला, इसका पैर चौथा गुजरात। बी हल्दिया, इसका पैर दूसरा पश्चिम बंगाल। सी कोचीन, इसका पैर तीसरा केरल। डी पारादीप, इसका पैर पहला ओडिशा। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में जैन जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? इसका आंसर ऑप्शन टू महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में लिंगानुपात सबसे कम है? इसका आंसर ऑप्शन थ्री मिजोरम। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण P M A Y G को ग्रामीण क्षेत्रों में 2021 तक सभी के लिए आवास प्रदान करने की सरकार की प्रतिबद्धता के अनुरूप तैयार किया गया था। दूसरा, दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका mission D A Y N R L M का उद्देश्य विविध और लाभकारी स्वरोजगार को बढ़ावा देकर ग्रामीण निर्धनता को कम करना है। तीसरा, सांसद आदर्श ग्राम योजना SAGY सांसदों को मॉडल गांव विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करती है। चौथा, ई पंचायत परियोजना का देश की सभी पंचायतों को के डिजिटलीकरण, पारदर्शिता और उत्तरदायित्व बढ़ाने के लिए एक पहल है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन वन, केवल दूसरा, तीसरा और चौथा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, ब्रिटिश औपनिवेशिक अधिकारियों द्वारा बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक माना जाता था। दूसरा, दादाभाई नौरोजी को भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में जाना जाता था और वे भारत की राष्ट्रीय आय की गणना करने वाले पहले व्यक्ति थे। तीसरा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्याग पत्र देने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय सेना आईएनए का नेतृत्व किया। चौथा, भगत सिंह भारत के सबसे कम आयु के स्वतंत्रता सेनानी थे और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के सदस्य थे। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन फोर, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में केंद्र द्वारा राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति किस देश से उधार ली गई है? इसका आंसर ऑप्शन टू, कनाडा। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का हड़प्पा स्थल डैश द्वारा खोजा गया था। इसका आंसर ऑप्शन थ्री, राय बहादुर दयाराम साहनी। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक गतिविधि के किस क्षेत्र के अंतर्गत परिवहन और भंडारण आता है? इसका आंसर ऑप्शन वन, तृतीय क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने शहरी स्थानीय निकायों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया। दूसरा, पंचायत अनुसूचित क्षेत्र तक विस्तार अधिनियम बारह राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों तक पंचायतों के प्रावधानों का विस्तार करता है। तीसरा, भारत में हर साल 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन थ्री, केवल तीसरा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट नीलगिरी पहाड़ियों पर मिलते हैं। दूसरा, थार का मरुस्थल विश्व का सबसे घनी जनसंख्या वाला मरुस्थल है। तीसरा, पटकई या पूर्वाचल पर्वतमाला पूर्वी हिमालय का भाग है। चौथा, सतपुड़ा पर्वतमाला दक्षिण के कगारी पठारों की एक श्रृंखला से निर्मित है, जो समुद्र औसत समुद्र तल से प्राय 300 से 400 मीटर के बीच की ऊंचाई पर है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन टू, केवल पहला, दूसरा और तीसरा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
हदीस रिवायत पैगंबर मोहम्मद के कथनों और कार्यों का अभिलेख है। दूसरा, सूफीवाद एक रहस्यवादी इस्लामी विचारधारा है जिसमें ईश्वर के साथ प्रत्यक्ष व्यक्तिगत अनुभव का प्रयास किया जाता है। तीसरा, इस्लाम के पांच आधार मुसलमानों के लिए अनिवार्य माने जाने वाले मूल कार्य है। चौथा, चिश्ती परंपरा इस्लाम की चार प्रमुख सूफी परंपराओं तारीखों में से एक है, जिसकी उत्पत्ति पाकिस्तान के रावलपिंडी के पास एक छोटे शहर चिश्ती में हुई थी। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? इसका आंसर ऑप्शन टू, केवल पहला, दूसरा और तीसरा। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो ये समाप्त होता है। हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।